ओके, तो आज जैसे कि हमारा जो derivatives है उसका हमारा आज है फोर्थ क्लास, ठीक है। तो अब एक चीज समझना, हमने कल ऑप्शन चालू किया था, ठीक है ना, ऑप्शंस कल हमने चालू किया था, बट इस पे हमने कोई भी टाइप के नोट्स नहीं लिखे थे। तो आज हम लोग नोट्स लिखेंगे और एक बार इसको समझेंगे। फिर मैं आज आपको एनएसई इंडिया के वेबसाइट पे दिखाऊंगा कि ऑप्शन का क्या चेन है, थोड़ा पे ऑफ वगैरह से भी समझेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले लिखना difference between futures and options. तो फ्यूचर्स और ऑप्शंस के बीच में क्या फर्क है, लिखो। Future, futures have an obligation. Obligation का मतलब क्या होता है कि इसको मेरे को ओबे करना ही पड़ेगा, मैं चाह के भी इसको अवॉइड नहीं कर सकता, ठीक है। चाहे मेरे फेवर में हो चाहे मेरे अगेंस्ट में हो, मेरे को इसको ओबे करना ही पड़ेगा, ठीक है। बट यहीं पर कल जब हमने ऑप्शन की बात की थी तो ऑप्शन को हमने क्या डिफाइन किया था, हक, राइट। हमने जैसे लॉटरी का एग्जांपल लिया था, तो लॉटरी में हमने क्या देखा कि हम लोग जब लॉटरी टिकट परचेज करते हैं तो हम लोग का प्राइस कितना लगता है, हंड्रेड रुपीज, राइट। एंड वो जो हंड्रेड रुपीज का हमारा जो प्राइस है, बट हम लोग क्या सोचते हैं कि सौ रुपया लगा के हम लोग एक करोड़ रुपया कमा सकते हैं। तो this is option buying, ठीक है, क्योंकि हम लोग को लगता है पाने के लिए तो पूरा आसमान है और जाएगा तो कितना जाएगा, सौ रुपया। तो ऑप्शन में it is a right but not an obligation, ठीक है। जो बच्चे नए हैं कोई दिक्कत नहीं है, ध्यान दो। अब जैसे क्या है, अब जैसे वोल्टास, ठीक है, वोल्टास, अब ये जो वोल्टास कंपनी जो है, क्या हो रहा है ध्यान से सुनना। वोल्टास का एसी बिकता है, ठीक है, उसको डर किस चीज का लग रहा है कि summers will not be so hot. एक स्ट्राइक प्राइस फिक्स हुआ 40 डिग्री सेल्सियस का, ठीक है। फ्यूचर्स क्या बोलता है कि अगर एक डिग्री ऊपर होगा, चीज समझो, डिग्री ऊपर होने से एसी ज्यादा बिकेगा, तब तो अपने को डर नहीं है, तब तो अपने को डर नहीं है ना। डिग्री ज्यादा होने से मैं पैसा दूंगा क्योंकि मेरे को एसी में ज्यादा प्रॉफिट होगा और वही प्रॉफिट मैं आपको दे दूंगा, क्योंकि मेरे को तो उतना ही प्रॉफिट चाहिए कि भाई 40 डिग्री मेंटेन रहे टेम्परेचर। चीज समझो, 40 डिग्री का टेम्परेचर मेंटेन रहेगा तो मैं खुश हूं, मेरे को ना ज्यादा चाहिए ना मेरे को कम चाहिए, ठीक है। एक डिग्री ऊपर जाने से आउटफ्लो कितने का, 1 लाख का, ठीक है। और एक डिग्री सेल्सियस अगर नीचे जाएगा तो इनफ्लो, क्योंकि एसी कम बिकेगा तो प्रॉफिट रिड्यूस होगा, वो मेरे को भाएगा नहीं, तो इसलिए 1 लाख का इनफ्लो। चीज समझा ना? तो 1 डिग्री सेल्सियस में अगर बढ़ता है तो आउटफ्लो और 1 डिग्री सेल्सियस गिरेगा तो इनफ्लो, ठीक है। ये नॉर्मल फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट हो गया, क्योंकि देखो अब ऊपर जाए टेम्परेचर चाहे नीचे जाए, मेरे को तो ओबे करना ही पड़ेगा, चाहे मेरा प्रॉफिट हो चाहे मेरा नुकसान हो। वोल्टास बोला अब की बार हम ऐसा कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेंगे, अब की बार हम जो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, वोल्टास बोलेगा हम 5 लाख रुपए देगा, हम 5 लाख रुपए तुमको स्टार्टिंग में देगा, ठीक है। टेम्परेचर ऊपर अगर जाता है, जी समझो, वोल्टास को डर किस चीज का है, गिरने का डर है। टेम्परेचर गिरेगा तो उसको नुकसान होगा, उसको उस समय प्रॉफिट चाहिए। तो कल अपने दो चीज डिस्कस किए थे, एक डिस्कस किए थे कॉल और एक डिस्कस किए थे पुट। कॉल का मतलब क्या होता है, अपसाइड बेटिंग, पुट का मतलब क्या होता है, डाउन साइड बेटिंग। कॉल मतलब क्या होता है, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, पुट का मतलब होता है नीचे जाने से डिफरेंस। सोचो, कॉल का मतलब क्या होता है, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, पुट का मतलब क्या होता है, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा। बहुत सिंपल है। तो वोल्टास बोला हम आपको 5 लाख रुपया देगा, ऊपर जाने से हम कुछ नहीं देगा। जी समझो, वोल्टास बोला हम आपको 5 लाख रुपए देगा, ऊपर जाने से हम कुछ नहीं देगा, लेकिन नीचे अगर जाएगा तो हर एक डिग्री के लिए मेरे को 1 लाख रुपए चाहिए।
क्लियर है? तो ये कैसा कॉन्ट्रैक्ट हुआ? पुट ऑप्शन हुआ ना। नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, ऊपर जाने से लैप्स। और ये एक हक हुआ ना कि भाई सिचुएशन अगर मेरे फेवर में मूव करेगा तो हम एग्जीक्यूट करेंगे, नहीं तो हम नहीं करेंगे। और उस हक के लिए मैंने प्रीमियम कितना दिया है? पांच लाख। Now suppose the temperature is 33 degree Celsius, तो मेरे को आएगा सात लाख, मैंने प्रीमियम कितना दिया? पांच लाख, तो मेरे को दो लाख का प्रॉफिट हो गया। जी समझा ना? तो ऐसे करके कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, ठीक है। अब लिखो, अब लिखो call right to buy at a specified price, put में लिखना right to sell at a specified price, ठीक है, समझ गया ना? ठीक है, पुट मतलब हो गया डाउन साइड बेटिंग, कॉल मतलब हो गया अपसाइड बेटिंग, ठीक है। अब एक एग्जांपल करेंगे हम लोग। अच्छा और भी लिख लो, पे ऑफ लिख लो, पे ऑफ। कॉल के केस में क्या होगा? Max of S T minus K comma zero. S T मतलब क्या होता है? Share price at maturity. K मतलब क्या होता है? Strike price. पुट के केस में क्या होगा? Max of K minus S T comma zero, ठीक है, ठीक है। अब लिखना ऑप्शन बायर एक तरफ, ऑप्शन सेलर एक तरफ, ठीक है। ऑप्शन बायर का जो पे ऑफ होगा that will be positive और जीरो।
और यहाँ पर ऑप्शन सेलर का जो पे ऑफ होगा वो नेगेटिव होगा या फिर जीरो। अब एक चीज समझो, ऑप्शन बायर का पे ऑफ कभी भी नेगेटिव क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि ऑप्शन बायर तो हक खरीदा है ना, ऑप्शन बायर सिर्फ उसी समय अपना कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट करेगा जब उसके फेवर में मूव करेगा। ऑप्शन बायर का मतलब क्या है? पाने को आसमान है, खोने को सिर्फ प्रीमियम जो वो पे किया है, ठीक है। पे ऑफ का बात हो रहा है, प्रॉफिट नहीं। पे ऑफ से जब मैं प्रीमियम माइनस करूंगा तो मेरा प्रॉफिट आएगा। फ्रिज पर रखते हैं। और ऑप्शन सेलर के केस में क्या होता है? ऑप्शन सेलर का देखो पे ऑफ जो है वो नेगेटिव, क्यों? क्योंकि ऑप्शन सेलर तो हक बेचा है ना। किस चीज का हक? अगर कॉल बेचा है, अगर कॉल बेचा है इसका मतलब क्या है? खरीदने का हक को बेचा है, माने सामने वाला अगर चाहे तो वो मेरे से खरीद सकता है। और अगर पुट बेचा है इसका मतलब क्या है? बेचने का हक सामने वाले को बेच दिया है, अगर सामने वाला चाहेगा तो वो मेरे को बेच सकता है और मेरे को खरीदना पड़ेगा, मतलब सामने वाले का राइट मेरा क्या ऑब्लिगेशन। तो ऑप्शन बायर का राइट है, ठीक है, और ऑप्शन सेलर का क्या है? ऑब्लिगेशन, ठीक है। Option buyer pays premium, option seller receives premium. Option buyer loves volatility. Why does option buyer love volatility? क्योंकि उसको तो पता है ना कि कितना भी मार्केट में भूचाल भी आ जाएगा, ऑप्शन बायर का जो लॉस है वो क्या है? Limited. And option seller will hate volatility. Option buyer loss is limited और ऑप्शन सेलर का लॉस is unlimited, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंसेस हो गए। आइए अब हम लोग एक क्वेश्चन देखते हैं। जैसे मान लेते हैं टीसीएस का शेयर प्राइस देख के बताओ तो कितना चल रहा है। टीसीएस का शेयर प्राइस देख के बताइए कितना चल रहा है।
चैट बॉक्स में बताइए टीसीएस का शेयर प्राइस कितना चल रहा है? हाँ, four two, four two eight three, ठीक है। तो फोर्टी टू हंड्रेड ले लेते हैं अपने, ठीक है। ये अपना करंट मार्केट प्राइस हो गया, सीएमपी बोलते हैं, current market price. Strike price अपने लेते हैं फोर्टी फाइव हंड्रेड का, ठीक है। मान लेते हैं अपने कॉल ऑप्शन बाय किए हैं, कॉल ऑप्शन बाय किए हैं एंड अपने जो प्रीमियम दिए हैं ना, अपने जो प्रीमियम दिए हैं वो अपने दिए हैं हंड्रेड रुपीज का, ठीक है। कॉल ऑप्शन बाय करने का जो प्रीमियम अपने दिए हैं, इसका मतलब क्या है? जिस चीज का आज दाम, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं टाइम पीरियड है थ्री मंथ्स का, ठीक है, टाइम पीरियड है थ्री मंथ्स का, ये बेसिक इंफॉर्मेशन है। इसका मतलब क्या है पहले तो ये समझ लेना। इसका मतलब है जिस चीज का दाम आज फोर्टी टू हंड्रेड चल रहा है, अगर मेरा इच्छा करेगा तो हम तुमसे ये सामान फोर्टी फाइव हंड्रेड में खरीदेगा तीन महीना बाद, है ना। पहले तो लिख लो, this means that I have a right to buy TCS shares at 4500 rupees after 3 months, and for that I have paid rupees 100 as premium. नहीं, उसमें भी दो टाइप का होता है ऑप्शन, दो टाइप का होता है, एक होता है यूरोपियन और एक होता है अमेरिकन। लिख ही लो अब जो तुम पूछी हो तो। यूरोपियन ऑप्शन जो होता है उसको अपने एक्सरसाइज कर सकते हैं ओनली एट एक्सपायरी, एंड जो अमेरिकन ऑप्शन जो होता है उसको अपने कर सकते हैं ऑन और बिफोर एक्सपायरी, ठीक है। अब देखो ये तो हो गया। अब इसका बेटिंग नॉलेज में क्या आपने बनाए थे कल? अगर बेटिंग के हिसाब से देखेंगे तो क्या होगा, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, यही बनाए थे ना, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, राइट। तो अब चलो हम लोग शेयर प्राइस इमेजिन करते हैं तीन महीना बाद क्या क्या हो सकता है, ठीक है। वो बेटिंग के लिए ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, किसका किसका डिफरेंस, जो शेयर मार्केट में जो प्राइस चल रहा है तीन महीना बाद और स्ट्राइक प्राइस का, ठीक है। धीरे धीरे अपना टोन बैठेगा। फिर अपने चालू करते चार हजार से, ठीक है। This is share price S three months basically, ठीक है, एस थ्री मंथ्स। चार हजार, चार हजार दो सौ, चार हजार चार सौ, चार हजार छह सौ, चार हजार आठ सौ और पांच हजार, ठीक है। तो बेसिकली अपने अब चालू करते हैं सबसे पहले पे ऑफ से, ठीक है। तो मैं क्या बोला, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, स्ट्राइक प्राइस है forty five hundred but share price तो नीचे चला गया ना। तो इसका लॉजिक क्या है, जो चीज मेरे को मार्केट में चार हजार में मिल रहा है वो चीज हम तुमसे साढ़े चार हजार में क्यों खरीदे। तो इस केस में ऑप्शन क्या हो जाएगा, लैप्स। यहाँ पर भी लैप्स। फोर्टी फोर हंड्रेड में देखो, जो चीज मार्केट में फोर्टी फोर हंड्रेड का मिल रहा है वो चीज हम तुमसे साढ़े चार हजार में क्यों खरीदे, तो लैप्स। फोर्टी सिक्स हंड्रेड का देखो, जो चीज मार्केट में फोर्टी सिक्स हंड्रेड का मिल रहा है अगर हम तुमसे फोर्टी फाइव हंड्रेड में खरीदेगा तो मेरे को सौ रुपए का फायदा होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, तो forty six hundred minus forty five hundred which is hundred. यहाँ सेम क्या होगा, थ्री हंड्रेड, और यहाँ क्या होगा, फाइव हंड्रेड। अब ये चीज करने के लिए मैंने जो प्रीमियम दिया है, मैंने प्रीमियम कितना का दिया है, और ऑप्शन बायर हूं तो हंड्रेड नेगेटिव होगा सब में, ऑप्शन बायर हूं तो हंड्रेड सब में नेगेटिव होगा, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पर प्रॉफिट में, तो पे ऑफ माइनस प्रीमियम, यहाँ मेरे को सौ रुपए का नुकसान, यहाँ मेरे को सौ रुपए का नुकसान, यहाँ मेरे को सौ रुपए का नुकसान, यहाँ जीरो, यहाँ दो सौ का प्रॉफिट, यहाँ चार सौ का प्रॉफिट, ठीक है। गेम क्या है, बायर लव्स वोलैटिलिटी, वो क्या चाहता है कि मार्केट एकदम, मार्केट एकदम हिल जाए कि गिर जाए, मार्केट एकदम तूफान आ जाए, चाहे ये तो बहुत जोर का ऊपर जाए या फिर बहुत जोर का नीचे जाए। अब तुम बोलेगा सर कॉल ऑप्शन वाला ऐसा क्यों चाह रहा है कि मार्केट बहुत जोर का नीचे जाए, क्योंकि उसको नीचे चाहे कितना भी चला जाए उसको तो फायदा ही है ना, क्योंकि उसका तो उतना नुकसान हुआ नहीं। चीज समझो, it was a right to buy not an actual buy. यही सोचो अगर वो चार हजार दो सौ में बाय कर लेता और मार्केट तीन हजार चला जाता तब उसको नुकसान होता, बट अभी उसका मैक्सिमम नुकसान कितना है, सौ रुपया। तो उसके लिए loss is limited but profit is unlimited. और कल हम लोग एक लाइन और बोले थे कि ऑप्शन बायर को एक छोटा अमाउंट खोएगा, इसका हाई प्रोबेबिलिटी है, और एक बहुत बड़ा अमाउंट कमाएगा, इसका एक स्मॉल प्रोबेबिलिटी है।
ठीक है ना। तो बेसिकली इसको फायदा कब हो रहा है, मार्केट ऊपर जाने से फायदा हो रहा है। तो कॉल ऑप्शन में मेरा माइंडसेट क्या है, बुलिश है, ठीक है ना। यहाँ पर बेसिकली मेरा जो माइंडसेट है that is bullish, ठीक है, क्लियर है? हाँ, नेक्स्ट, अब एशियन पेंट्स का कंपनी का शेयर प्राइस बताओ। एशियन पेंट्स का जो करंट मार्केट प्राइस है बताओ। सब लोग अपना फोन में मनी कंट्रोल का ऐप डाउनलोड कर लो, स्टॉकेज का डाउनलोड कर लो, कोई भी एक ऐप डाउनलोड कर लो। Three two three two seven five चल रहा है, ठीक है। एशियन पेंट्स का ये करंट मार्केट प्राइस है। अब मान लेते हैं मैंने एक कॉल ऑप्शन सेल किया है, ठीक है, और मैंने प्रीमियम खाया है दो सौ रुपए का, ठीक है। स्ट्राइक प्राइस जो आता है that is thirty one fifty, three one five zero का, ठीक है। एंड जो टाइम पीरियड है वो है वन मंथ का, ठीक है। अब प्राइसेस देख लेते हैं अपन, हम लोग प्राइसेस देख लेते हैं। प्राइस जैसे मान लो अपना आता है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, फिर अपना आता है three thousand, three thousand two hundred, three thousand four hundred, four thousand, ठीक है। अब सबसे पहले पे ऑफ बताइए, कॉल ऑप्शन है ना, तो ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, तो गया क्या नीचे तो लैप्स, गया क्या नीचे तो लैप्स, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा तो देखो थ्री वन फाइव जीरो ऊपर गया ना, बत्तीस सौ हो गया, तो कितना ऊपर गया पचास, तो डिफरेंस का पैसा जाएगा, डिफरेंस का पैसा जाएगा। अरे कॉल ऑप्शन बाई की तरह सोचो, बट पे ऑफ नेगेटिव हो जाएगा, और क्या, क्योंकि सेलर बायर को देगा ना, ऊपर जाने से डिफरेंस आता है, तो इकतीस सौ पचास का बत्तीस सौ मतलब पचास आता, लेकिन ऑप्शन बेचा है तो गया, क्योंकि प्रीमियम खाया है ना। कितना रुपए प्रीमियम खाया है सब में, प्रीमियम कितना खाया है, दो सौ का प्रीमियम खाया है, नेगेटिव नहीं होगा, सॉरी दो सौ पॉजिटिव होगा, ठीक है। ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, है ना, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, क्लियर है। अब इसको कैलकुलेट करो तो दो सौ, दो सौ, डेढ़ सौ, पचास का नुकसान, और यहाँ कितने का नुकसान हो रहा है, साढ़े छह सौ का नुकसान। तो जो कॉल ऑप्शन सेल कर रहा है वो चाहता है मार्केट थम जाए, मार्केट थम जाए, एक तो मार्केट थम जाए और दूसरा क्या है, उसका बियरिश माइंडसेट है, बियरिश माइंडसेट है, क्योंकि उसको नुकसान कब चालू होगा, उसको नुकसान कब चालू होगा बताओ, ऊपर जाने से ना। 3150 है, 3150 के ऊपर उसका पे ऑफ चालू, राइट? एंड जी समझो 315, sorry I am really sorry, 31, I am really sorry, एक मिनट मैं भूल से बोल दिया, ठीक है। 31, उसका, उसका एक बात बताओ, उसका नुकसान कब से चालू होगा? 3150 प्लस 200 ना, 3150 प्लस 200 इज 3350। सो अगर 3350 के ऊपर जाएगा तब उसका नुकसान चालू हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर है? वैसे दे रहा हूं मैं सीएमपी, उसके आसपास का ले रहा हूं। यहां तक सबको समझ में आ रहा है, यस और नो? चलो एचडीएफसी बैंक का बताओ। हम्म, 1700 मान लेते हैं, ये इसका सीएमपी हो गया, स्ट्राइक प्राइस भी अपने 1700 मान लेते हैं, अपने एक पुट खरीदे हैं एंड अपने प्रीमियम पे किए हैं 150 रुपया, ठीक है, मान लेते तो शेयर प्राइस एट मैच्योरिटी, ठीक है, शेयर प्राइस का लेवल्स देख लो, लेवल्स दे रहा हूं, 1400, 1600, 1800, 2000, 2200। पुट ऑप्शन का मतलब क्या होता है? राइट टू सेल। अगर मेरा इच्छा करेगा तो मैं सामने वाले को 1700 में बेचूंगा, नहीं तो नहीं बेचूंगा, ठीक है। एंड बेटिंग का मतलब क्या है, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, तो था 1700 का स्ट्राइक प्राइस, नीचे गया तो मेरा पे ऑफ क्या हो जाएगा बताना, मेरा पे ऑफ क्या हो जाएगा, 300 पॉजिटिव, 1600 में मेरा पे ऑफ क्या हो जाएगा, 100 पॉजिटिव, यहाँ क्या हो जाएगा, लैप्स, क्योंकि पुट ऑप्शन बाय किया है ना, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, ऊपर जाने से लैप्स, ठीक है, यहाँ भी लैप्स, यहाँ भी लैप्स। ये सब पे ऑफ कमाने के लिए उसने प्रीमियम कितना दिया है, 150 दिया है, 150 दिया है, 150 दिया है, तो ये सारा नेगेटिव में आएगा। ये सब नेगेटिव पॉजिटिव है, देख लेना, हो सकता है मेरा कभी गलती हो जाए ब्रैकेट वगैरह देने में। तो जो प्रॉफिट आएगा वो कैसा आएगा, प्रॉफिट यहाँ 150 आएगा, यहाँ 50 नेगेटिव आएगा, यहाँ 150 नेगेटिव आएगा और नीचे सारा 150 नेगेटिव आएगा। पुट ऑप्शन खरीदा मतलब उसका माइंडसेट कैसा है, बियरिश माइंडसेट है, लव्स वोलैटिलिटी।
ठीक है, right to sell at a specified price. Is it clear? ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट आईसीआईसीआई बैंक का शेयर प्राइस देख के बताओ। कितना आ रहा है? वन टू सेवन सेवन आ रहा है क्या? ठीक है, चलो इसको अपने राउंडिंग कर लेते हैं, बारह सौ पचास। ठीक है, स्ट्राइक प्राइस अपन मान लेते हैं तेरह सौ का। ठीक है, टाइम पीरियड अपन मान लेते हैं सिक्स मंथ्स का। अपने पुट बेचे हैं, ठीक है, अपने पुट बेचे हैं, पुट बेचे हैं और अपने प्रीमियम खाए हैं ढाई सौ रुपए का। ठीक है, तो सबसे पहले एस सिक्स मंथ्स ध्यान देना, शेयर प्राइस का लेवल्स देख लो, शेयर प्राइस का लेवल्स देख लो। पुट बेचे का मतलब क्या, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, माने तेरह सौ के नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, राइट। तो अपने कर रहे हैं हजार, बारह सौ, तेरह सौ और चौदह सौ। नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, ऊपर जाने से लैप्स। तेरह सौ के हिसाब से देखेंगे, जो स्ट्राइक प्राइस होता है उससे देखते हैं। तो पे ऑफ का अगर हम लोग बात करेंगे तो नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, तो यहाँ तीन सौ जाएगा, यहाँ सौ जाएगा, यहाँ लैप्स और यहाँ लैप्स। प्रीमियम आया है, प्रीमियम खाए हैं, ढाई सौ रुपए का प्रीमियम खाए हैं, समझ में आया? क्योंकि ऑप्शन बेचे हैं ना तो प्रीमियम खाए हैं। तो जो प्रॉफिट आएगा वो कितने का आ रहा है? यहाँ आएगा पचास रुपए नुकसान, यहाँ आएगा डेढ़ सौ प्रॉफिट, यहाँ आएगा ढाई सौ, यहाँ आएगा ढाई सौ। तो माइंडसेट कैसा है? माइंडसेट है बुलिश और एक है माइंडसेट हेट्स वोलेटिलिटी।
Put option is down side betting Sanskar. Put option का मतलब होता है कि right to sell at a specified price. तो पुट ऑप्शन एक्सरसाइज तब होगा ना जब मार्केट में कम का बिकेगा, बट मैं आपको हायर प्राइस पे लॉक कर लिया हूँ, बट मैं आपको हायर प्राइस पे लॉक कर लिया हूँ, ठीक है। अब चलो, अब एक और प्रैक्टिस करते हैं। निफ्टी बताओ कितना चल रहा है, निफ्टी बताओ कितना चल रहा है। हम्म, तो 25,800 मान लेते हैं, ठीक है। 25,800, markets are all time high. तो अपना जो स्ट्राइक प्राइस आ रहा है 25,000 का ले लिया मैंने, ठीक है। अपने क्या किए, एक कॉल बाय किए और एक पुट बाय किए, ठीक है। अपने टोटल जो प्रीमियम दिए हैं ना, टोटल ढाई सौ रुपया टोटल प्रीमियम दिए हैं, ठीक है। ढाई सौ रुपया टोटल प्रीमियम दिए हैं। मैच्योरिटी का टाइम पीरियड का दरकार नहीं है। अब मान लो शेयर प्राइस मैच्योरिटी का लेवल्स देख लो, 23,000, 24,000, 25,000, 26,000, 27,000, ठीक है। सबसे पहले मैं बता रहा हूं पे ऑफ फ्रॉम सी, उसके बाद बताऊंगा पे ऑफ फ्रॉम पी, उसके बाद में टोटल प्रीमियम और फिर उसके बाद में प्रॉफिट, ठीक है। ऑप्शन बाय किए हैं तो प्रीमियम गया है कि आया है, जल्दी जल्दी बताओ। गया है, कितना गया है? 250 चला गया, 250 सब में चला गया, ठीक है। अब कॉल का मतलब क्या है, कॉल बाय क्या मतलब क्या, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, तो 2500 के ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, नीचे जाने से लैप्स, तो यहाँ 1000 रुपये आएगा, यहाँ 2000 रुपये आएगा। पी में क्या होगा, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, ऊपर जाने से लैप्स, तो यहाँ लैप्स लैप्स लैप्स, यहाँ कितना आएगा बताओ, यहाँ आएगा 1000 और यहाँ आएगा 2000, ठीक है। अब टोटल जो पे ऑफ है, टोटल पे ऑफ है 2000, ढाई सौ रुपया प्रीमियम का दिए तो कितना हो रहा है, कितना हो रहा है बताइए? सत्रह सौ पचास, यहाँ सात सौ पचास, यहाँ ढाई सौ का नुकसान, यहाँ सात सौ पचास और यहाँ सत्रह सौ पचास। इससे ये समझ में आता है कि जो ऑप्शन बाय करता है बाय, उसका मन में यही है कि भूचाल आ जाए, ठीक है। अब ये जो इसका माइंडसेट क्या है चीज समझो, इसको पता था मार्केट में भूचाल आएगा, लेकिन किस तरफ आएगा ये नहीं पता है, ऊपर तरफ आएगा या फिर नीचे तरफ आएगा, इसको ये नहीं पता। तो, तो क्या किया, दोनों तरफ का एक एक बाय कर लिया। इसको ये नहीं पता था कि मार्केट में भूचाल किस तरफ आएगा, ऊपर तरफ ना नीचे तरफ, तो ये दोनों बाय कर लिया। अब जब जोर का भूचाल आएगा तो क्या होगा, या तो बहुत जोर का नीचे जाएगा फिर बहुत जोर का ऊपर जाएगा, तो दोनों ही केस में देखो इसका प्रॉफिट हो रहा है सत्रह सौ पचास का, ठीक है ना, क्लियर है। अब यही स्ट्रेटेजी उल्टा करेंगे, ठीक है, अब यही स्ट्रेटेजी उल्टा करेंगे। बैंक निफ्टी बताना कितना चल रहा है, बैंक निफ्टी बताना कितना चल रहा है, फिफ्टी टू, तो फिफ्टी टू नाइन हंड्रेड मान लेते हैं, ठीक है। स्ट्राइक प्राइस मान लेते हैं फिफ्टी थ्री थाउजेंड का, ठीक है। एंड मैंने क्या किया है, एक कॉल सेल किया और एक पुट सेल किया है। टोटल, टोटल जो सेल किया है ना, पांच सौ रुपए का प्रीमियम खाया है। टोटल जो सेल किया है पांच सौ रुपए का प्रीमियम खाया है, ठीक है। तो ये मेरा सीएमपी हो गया। तो बेसिकली एस, एस तुम्हारा, अ, मैच्योरिटी पे बेसिकली इंडेक्स, इंडेक्स है, शेयर तो नहीं है, इंडेक्स है। तो इंडेक्स का प्राइसेस देख लो, दे रहा हूँ। अ, let's suppose forty nine thousand, fifty one thousand, ठीक है, fifty three thousand, fifty five thousand, fifty seven thousand, ठीक है। तो बेसिकली सबसे पहले सी माइनस का, फिर पी माइनस का, फिर टोटल पे ऑफ, फिर टोटल प्रीमियम, फिर आएगा टोटल प्रॉफिट, ठीक है ना। तो प्रीमियम टोटल कितना खाया है, पाँच सौ पॉजिटिव आएगा, ठीक है। ये समझ में आ रहा है ना तुम लोग को, ये पाँच सौ पॉजिटिव आएगा सब में।
ठीक है, अब सी माइनस मतलब क्या, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, नीचे जाने से लैप्स लैप्स लैप्स। ऊपर गया तो दो हजार रुपया जाएगा और यहाँ कितना जाएगा, चार हजार जाएगा। ठीक है, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, यहाँ कितना जाएगा, चार हजार, यहाँ कितना जाएगा, दो हजार, यहाँ लैप्स लैप्स लैप्स। तो टोटल पे ऑफ क्या हो जाएगा, यहाँ चार हजार नेगेटिव, यहाँ दो हजार नेगेटिव, यहाँ, यहाँ नील माने जीरो नेगेटिव, ठीक है, यहाँ दो हजार नेगेटिव और यहाँ चार हजार नेगेटिव। अब इस केस में देखो यहाँ पाँच सौ का, यहाँ बेसिकली साढ़े तीन हजार का नुकसान हो रहा है, ठीक है, यहाँ पंद्रह सौ का नुकसान हो रहा है, यहाँ पाँच सौ का प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ पंद्रह सौ का नुकसान हो रहा है और यहाँ साढ़े तीन हजार का नुकसान हो रहा है। अब चीज समझा, दोनों तरफ का बेच दिया, इसको लगा कि मार्केट हिलेगा ही नहीं, मार्केट थम जाएगा, तो मार्केट थम जाएगा, तो जब मार्केट थम गया, यहाँ पर ध्यान देना, जब मार्केट थम गया, देखो ये मार्केट थमा तब इसको पैसा का प्रॉफिट हो रहा है, बट मार्केट अगर कोई भी तरफ में एक बहुत जोर का मूवमेंट दिखा रहा है तो उसको नुकसान चालू हो रहा है। ठीक है, कोई बता सकता है कौन सा रेंज ऐसा है जिसके में इसको लॉस नहीं होगा, कौन सा रेंज ऐसा है जिसमें उसको नुकसान नहीं होगा? जो स्ट्राइक प्राइस है ना, plus minus premium, plus minus premium, क्योंकि पाँच सौ का प्रीमियम खाया है, पाँच सौ का प्रीमियम खाया है, तो इसका मतलब क्या है, फिफ्टी थ्री थाउजेंड है ना, so fifty three thousand plus minus five hundred, so basically he is, he will not, he will not make a loss in the range fifty two five hundred से लेके फिफ्टी थ्री फाइव हंड्रेड। समझा? लोग यही ट्राई करते हैं ऑप्शन सेलर लोग कि जितना ज्यादा हो सके प्रीमियम खा ले, जितना ज्यादा प्रीमियम खाएगा ना उतना बढ़िया। लॉजिकली सोच के देखो ना, जितना ज्यादा प्रीमियम खाएगा उतना बढ़िया है ना इसके लिए तो। ठीक है, अब नेक्स्ट स्ट्रेटजी करें। बजाज फाइनेंस का शेयर प्राइस बताओ, बजाज फाइनेंस का शेयर प्राइस बताइए। हाँ हाँ वो कराऊंगा, वो कराऊंगा। सेवन सेवन टू टू आ रहा है ना, तो सात हजार सात सौ मान लो। ठीक है, अब मैंने क्या किया है सुनो, एक कॉल ऑप्शन बाय किया है, मैंने एक कॉल ऑप्शन बाय किया है कॉल ऑप्शन का जो स्ट्राइक है ना, कॉल ऑप्शन का जो स्ट्राइक है वो आठ हजार है, और इसके लिए मैंने जो प्रीमियम दिया है, इसके लिए मैंने जो प्रीमियम दिया है वो मैंने दिया है दो सौ। और मैंने एक पुट ऑप्शन बाय किया है, पुट ऑप्शन का जो स्ट्राइक प्राइस है वो है सात हजार चार सौ, ठीक है, और इसके लिए मैंने प्रीमियम दिया है दो सौ पचास, ठीक है। अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस का मैंने कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब जैसे मान लो शेयर प्राइस मैच्योरिटी का, शेयर प्राइस मैच्योरिटी का आ, ऐसा सोचो, शेयर प्राइस मैच्योरिटी का अपने करते हैं सात हजार, सात हजार दो सौ, सात हजार चार सौ, सात हजार छह सौ, सात हजार आठ सौ, आठ हजार, ठीक है। उसके बाद में अपने भी करेंगे सी प्लस का, फिर अपने करेंगे पी प्लस का, फिर अपने करेंगे टोटल पे ऑफ, फिर अपने करेंगे टोटल प्रीमियम, फिर अपने करेंगे टोटल प्रॉफिट। कॉल ऑप्शन में क्या होता है, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, ठीक है ना, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा। तो देखो किसी में भी कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज हो रहा है क्या, किसी में भी कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं हो रहा है, तो ये सब केस में क्या हो जाएगा, लैप्स, ठीक है। पुट ऑप्शन में देखो नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, तो सात हजार सात सौ के नीचे है तो यहाँ सात सौ है ना, यहाँ पाँच सौ, यहाँ तीन सौ ना, सॉरी सॉरी पुट ऑप्शन का कितना है, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, एक मिनट, हाँ हाँ एक मिनट रुको। तो कॉल ऑप्शन तो एक्सरसाइज नहीं हो रहा है ना, क्योंकि आठ हजार का स्ट्राइक दिया हुआ है, पुट का सात हजार चार सौ है, तो यहाँ क्या होगा, चार सौ, दो सौ, लैप्स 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 लैप्स, तो टोटल पे ऑफ क्या आ जाएगा, यही चार सौ आएगा, यही दो सौ आएगा, बाकी सब जगह क्या आएगा, जीरो जीरो। यहाँ तुम्हारा आ रहा है चार सौ और यहाँ तुम्हारा आ रहा है दो सौ, और टोटल में प्रीमियम कितना दिया है, साढ़े चार सौ दिया है ना। अब इस केस में देखो क्या हो रहा है, पहले वाले में पचास नेगेटिव, फिर कितना हो रहा है ढाई सौ नेगेटिव, और फिर कितना हो रहा है बोलो, फोर फिफ्टी नेगेटिव सब में, राइट। तो बेसिकली इसमें क्या हुआ है, इसमें क्या हुआ है, वो सोचा था भूचाल आएगा, लेकिन मार्केट हल्का सा नीचे गया, ज्यादा नहीं गया। तो देखो दोनों तरफ का प्रीमियम दिया है ना, जब दोनों तरफ का ट्रेड लगाएगा तो दोनों तरफ का प्रीमियम भी देना पड़ेगा, ठीक है। कॉपी कर लीजिए इसको।
सारा हाँ कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, केस तो कुछ भी हो सकता है बेटा। आओ इधर आओ। अब जैसे मान लो मैं तुम लोग को एक देता हूँ, तुम लोग करके दिखाओ। ब्रिटानिया का दाम बताओ कितना चल रहा है शेयर प्राइस? हम्म, 6500 मान लेते, ठीक है। अब मैंने क्या किया है, एक कॉल ऑप्शन बाय किया है जिसका स्ट्राइक है 6500 का, इसके लिए मैंने प्रीमियम पे किया है 300 रुपया, ठीक है। और एक कॉल ऑप्शन सेल किया है जिसका स्ट्राइक प्राइस है 7000 और इसके लिए मैंने प्रीमियम खाया है 150 रुपया, ठीक है। अब मैच्योरिटी पे शेयर प्राइस के लेवल्स देख लीजिए। शेयर प्राइस के लेवल्स आ रहे हैं 6200, 6500, 6800, 7000, 7200, 7500, ठीक है। अब आप इस सम को पूरा बनाइए, मैं आपको टाइम दे रहा हूँ। चालू करिए इसको, चालू करिए।
ना ना CM2 एक बार में हो जाएगा क्लियर। CM2 में पेपर सेटर का इतना इंटेलेक्ट नहीं है जितना तुम्हारा सर का है।
हाँ, अभी कर दीजिए तो
तो मैं क्यों करूं?
यहीं पे आके एग्जाम में तो सर जब हेल्प कर देंगे। हाँ, मेरे को मेरे को पापा से
अगर सर हेल्प कर रहे होते शुरू से अभी तक बच्चे लोग का, तो सर को भी और पढ़ाना नहीं पड़ता।
हमारे
हम्म। तुमको पता है हम लोग का दिल्ली सेंटर में ऐसे बच्चा लोग आ रहे हैं and they just walking in and saying हम लोग अपना एग्जाम कोचिंग सेंटर में दिए थे, तो आप लोग यहाँ पर भी होगा ना। बोले भाई क्या बोल रहे तुम, चुप करो। फक, नहीं नहीं ऐसा नहीं होता है। अरे एग्जाम तुम लोग समझता नहीं, एग्जाम तो क्लियर हो जाएगा, बट जीवन जब तुम लोग को थप्पड़ मारेगा तब क्या होगा? नहीं हो पाएगा भाई। एग्जाम तो क्लियर हो ही जाता है किसी का, असली मुकाबला तो जीवन से होता है। अभी तुम लोग कितना बच्चा है ना, अभी दस साल, अभी दस साल तुम लोग का लाइफ एकदम अच्छा चलेगा। अठारह साल का है ना तुम लोग अभी?
बीस साल का हो गया ना, छह साल आराम चलेगा, फिर देखना बस। ऐसे ही ठीक है, अगर होता है यार उस समय थोड़ा होता है ट्वेंटीज। नहीं का, अभी तो अभी तो क्या है, तुमको पता है कि क्या करना है, यही तो सबसे बड़ा चीज है ना। अभी तो तुमको पता है कि तुमको क्या करना है। जब मेरे एज पे आओगे तब ये नहीं पता होगा कि इस सिचुएशन में क्या करना है। अरे वो तो पढ़ाई रिलेटेड हो गया, तो एक ही एस्पेक्ट हुआ। अभी तुमको वही तो मैं समझा रहा हूँ ना। अभी तो तुम रिलेशंस हो गया, रिलेशन मतलब खाली रिलेशनशिप नहीं बोल रहे हैं, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड हस्बैंड वाइफ नहीं बोल रहे हैं, मतलब मम्मी पापा हो गया और जो भी फ्रेंड्स हो गया। सबसे बड़ा तो एक रिलेशंस का जो होता है। फिर मनी पार्ट पे आते हैं। मनी पार्ट में तुम देखोगे someone is doing much much better, या फिर मान लो तुम लोग यहीं रह गए, तुम लोग बॉम्बे में काम कर रहे हो, you will see someone going for a masters, ठीक है, तो वो तुमको बहुत अजीब लगेगा उस समय कि it's not a जलन का भावना, जलन का भावना is something different. तुमको ऐसा लगेगा कि I can also do this, but you will somehow feel that you are, तुम कितना भी अच्छा पोस्ट पे हो फिर भी तुमको समहाउ लगेगा कि you are somehow stuck. मेरे को भी देखो, मेरे को ऐसा लगता है कि I am somehow stuck, मैंने ऐसा लगता है कुछ बांधा हुआ है मेरे पैर पे, वो खुलेगा तब देखना। हाँ मतलब बहुत वो लगता है, and then you will see. इसलिए तो मैं बोलता हूँ कि पढ़ाई जल्दी कंप्लीट कर लेना चाहिए, because अभी देखो अभी तक लास्ट ईयर तक मेरे माइंड में खाली यही था, अब एक पेपर बचा है, मैं उतना सोचता नहीं हूँ। जो क्रीम टाइम होता है ना, वो उसके पहले पढ़ाई कंप्लीट हो जाने से ना, then you can think about other things. इसलिए बाईस तक पढ़ाई कंप्लीट हो जाएगा ना, तो फिर तुमको लगेगा हाँ अब ठीक है। फिर तुम लोग बाकी एस्पेक्ट लाइफ का अभी तुम लोग कुछ देख ही नहीं पा रहे हैं। नहीं बहुत चीज होता है पता है, मतलब एंड भाई होता है, बहुत टाइप का प्रॉब्लम होता है लाइफ में, मैंने ऐसा नहीं है बट होता है। ट्वेंटी लेट ट्वेंटीज जैसे ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन में जाएगा तब तुमको, तुम देखते हैं अभी जो जैसे हम थोड़े चिड़चिड़े टाइप के हैं, मैं ट्वेंटी एट है, तो मेरे मेरे घर पे भी जब मैं देखा था अपने भैया लोग को, तो ये एज ही ऐसा है, मैंने twenty seven twenty eight thirty early thirties, मतलब मेरे को लगता है ये जो दस साल का पीरियड है ना, ट्वेंटी सिक्स से लेकर थर्टी फोर तक, ट्वेंटी फाइव से थर्टी फाइव तक, ये बहुत अजीब, क्योंकि इस समय सबको करियर बनाना है, सब लोग को बहुत वो करना है, ठीक है, क्योंकि तुमको पता है अब तो अब अब तुम्हारा टाइम है, अब मेरे को अब मेरे को दिख रहा है ना कि अब मेरा टाइम है, तो अगर अभी मैं नहीं किया तो कब करूंगा, इतना साल जो मैं मेहनत किया, अब मेरे को पता है मेरा टाइम है। बट उसमें क्या होगा, बहुत सारे स्टॉपेजेस आएंगे, अजीब अजीब टाइप का प्रॉब्लम, ना चाहते हुए भी प्रॉब्लम, ऐसा ऐसा होता है, बहुत होता है भाई। अरे इतना इजी नहीं है भाई। अगर तुमको नहीं बहुत ज्यादा लाइफ से एक्सपेक्टेशन है कि ठीक है हाँ जो चल रहा है बढ़िया है, तब तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, बट जिसका होता है उसका होता है।
ठीक है, तो सी प्लस का जो पे ऑफ है, ठीक है, सी प्लस का पे ऑफ, ओ ये लोग सब आंसर भी निकाल लिए, वाह। तो सी प्लस का जो पे ऑफ है, अभी जैसे बहुत लोग का फोन आता है, वो लोग 25, 26 का है, लेकिन वो लोग का CM2 नहीं क्लियर है, CS2 नहीं क्लियर है, तो ये सब भाई एक ट्रॉमा टाइप का है, मतलब समझ रहा है, एक बार में निकल गया तो अच्छा है, उसके लिए बहुत पढ़ना पड़ता है। मैंने ऐसा कुछ भी छोड़ के नहीं जाना है, मतलब पूरा पूरा करके जाना है, मतलब पूरा, समझता है, तो वो है। तो, अ, स्ट्राइक के ऊपर जाने से पैसा आएगा क्योंकि बाय किया है, तो यहाँ लैप्स, यहाँ लैप्स, यहाँ 300, यहाँ 500, यहाँ 700 और यहाँ 1000, ठीक है। फिर सी माइनस, ठीक है ना, तो सी माइनस मतलब क्या, 7000 के ऊपर जाएगा तो डिफरेंस जाएगा, तो लैप्स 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 लैप्स, हाँ, टोटल पे ऑफ। तुम समझा इसमें मेरे को मेरा माइंडसेट क्या है मैं तुमको बताता हूँ। इस स्ट्रेटेजी में मेरा माइंडसेट है कि भाई मार्केट ऊपर जाएगा लेकिन बहुत ज्यादा ऊपर नहीं जाएगा, इसलिए मैंने क्या किया, जो करंट मार्केट प्राइस था उसके आसपास के स्ट्राइक का कॉल ऑप्शन खरीदा कि ऊपर जाएगा मार्केट तो मेरा पे ऑफ चालू हो जाएगा, बट मेरे को ये पता है कि भाई इसके ऊपर नहीं जाएगा, फिर मेरे को इसके ऊपर का प्रॉफिट नहीं चाहिए। लोग ऐसे ही अपना स्ट्रेटेजी को हेज करते हैं। मेरे को ये चाहिए कि भाई मेरे को इतना आ जाए, मेरे को काफी है, संतुष्टि होना चाहिए ऑप्शन में, नहीं तो तुम कम-, नहीं तुम पैसा नहीं कमा सकता है, ठीक है। इससे क्या हुआ, देखो मेरा 300 रुपया लगा, मेरा लागत 300 रुपया है, लेकिन 150 रुपया रिकवरी भी तो हुआ ना, तो मेरा नेट नेट जो टोटल जो प्रीमियम मेरा लगा, हाँ 150 नेगेटिव मेरा लगा। ये समझ गया ना तुम लोग, क्योंकि मेरा रिकवरी भी तो हुआ ना 150 रुपए का, तो मेरा जो टोटल प्रॉफिट है वो कितने का है, हाँ हाँ हाँ, और फिर 350। तुम लोग समझा, हम लोग लॉक कर लिए अपना पैसा को, अपना पैसा को हम लोग लॉक कर लिए। तो यहाँ पर मेरा जो स्ट्रेटेजी है, जो माइंडसेट है कि बुलिश है, बट बहुत ज्यादा बुलिश नहीं है, एक्सट्रीमली बुलिश नहीं है, ठीक है। आओ एक और करते हैं।
पूर्वी बाफना ज्वाइन की है क्या? वो आज ही ज्वाइन की थी, वो उसको समझ में आ रहा है? पूर्वी बाफना है और जानवी है, ठीक है। चलो अब हम लोग करते हैं, कौन सा कंपनी तुम्हारा फेवरेट कंपनी बताओ? यूनिलीवर बताओ, हिंदुस्तान यूनिलीवर का बताओ, एचयूएल का, हिंदुस्तान यूनिलीवर। समझ गए ना? जितना भी सारा डेली नेसेसिटी का जो प्रोडक्ट्स है, हिंदुस्तान यूनिलीवर या फिर प्रॉक्टर एंड गैम्बल, तो और एक है मैरिको और आईटीसी, यानी इसके अंदर में बहुत सारा ब्रांड्स आता है। हम्म, टू नाइन डबल जीरो ले लेते हैं, ठीक है। ये इसका सीएमपी चल रहा है। मैंने क्या किया है एच, अब देखो एफएनओ ना सब में नहीं होता है, एफएनओ बहुत स्पेसिफाइड चीजों में होता है जिसमें बहुत लिक्विडिटी है और टॉप कंपनी है, उसी में एफएनओ होता है। तो एचयूएल ये हो गया। मैंने क्या किया है, मैंने कॉल बेचा है, ठीक है, मैंने कॉल बेचा है, पैंतीस सौ का कॉल बेचा है और मैंने प्रीमियम खाया पचास रुपया, और मैंने पुट बेचा है, पुट बेचा है मैंने पच्चीस सौ का, ठीक है, और मैंने प्रीमियम खाया है पचास रुपया, ठीक है। अब देखो प्राइसेस देख लो, प्राइसेस जैसे मान लो दो हजार, ढाई हजार, तीन हजार, साढ़े तीन हजार, चार हजार, ठीक है। अब जैसे जो मैंने सी माइनस किया, मतलब ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, तो लैप्स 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 पांच सौ, समझा? पी माइनस किया है तो नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, तो पांच सौ लैप्स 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 लैप्स, ठीक है। अब टोटल पे ऑफ अगर मैं देखूं तो टोटल पे ऑफ में मेरा क्या आ जाएगा, पांच सौ नेगेटिव, जीरो जीरो जीरो, पांच सौ नेगेटिव, ठीक है। प्रीमियम टोटल में कितना खा लिया मैं, सौ रुपया पॉजिटिव, ठीक है। एंड टोटल प्रॉफिट जो आ रहा है मेरा चार सौ नेगेटिव, सौ सौ सौ, चार सौ नेगेटिव, ठीक है।
मेरा बात ध्यान सुनो, यहाँ कोई बता सकता है स्ट्रैटेजी क्या है? बताओ यहाँ पर मेरा माइंडसेट क्या है? मैं चाहता हूँ, देखो पहला बात तो मैंने बेचा है तो I hate volatility, मैं चाहता हूँ मार्केट थम जाए। और कभी भी कोई आदमी बेचेगा ना तो एक तरफ का नहीं बेचेगा, दोनों तरफ का बेचेगा। चीज समझो, क्यों दोनों तरफ का बेचेगा? क्योंकि मार्केट तो कोई एक तरफ ही जाएगा, लेकिन अगर तुम दोनों तरफ का बेचेगा तो तुम ज्यादा प्रीमियम खाएगा ना। चीज समझो, अगर मान लो मेरे को लगता है कि मार्केट, ये चीज समझना पड़ेगा अपने को, अगर मेरे को डायरेक्शन में कॉन्फिडेंस है, बात समझो, ये वाला पहले कॉपी हो गया ना, अगर मेरे को लगता है, अब मैं तुमको बताता हूँ पूरा गेम क्या होता है, ठीक है, चीज समझना। अगर मेरे को लगता है डायरेक्शन का बात करो, ठीक है, डायरेक्शन का, मेरे को लगता है मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है, मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो या तो सी प्लस करूंगा या फिर पी माइनस करूंगा। देखो इसमें भी एक चीज होता है, सी प्लस किया तो मतलब एक्सट्रीमली बुलिश, पी माइनस किया मतलब कम बुलिश। माने बोलने का मतलब क्या है, पी माइनस में मतलब क्या है, P minus is what, P minus is कि नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, ठीक है। अब एक में प्रीमियम आ रहा है और एक में प्रीमियम जा रहा है, तो ये भी देखना पड़ेगा। When I buy option मेरे को मार्जिन रिक्वायरमेंट नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लेते कॉल ऑप्शन है तो ये सौ रुपया का अगर मान लो बीस का लॉट है तो मेरा दो हजार रुपया लगेगा, बट ये अगर मेरे को पुट का एक लॉट बेचना है तो मेरे को दो लाख रुपए का मार्जिन लगेगा, समझा? क्योंकि थ्योरेटिकली क्या बनाया गया है कि ऑप्शन जब बेचेंगे तो अनलिमिटेड लॉस है। कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू मैं तुमको समझा चुका हूं। अब जैसे मान लो फॉर एग्जांपल ये अपने जो लिए हैं एच यू एल है ना, तो ट्वेंटी नाइन हंड्रेड का है, तो ट्वेंटी नाइन हंड्रेड का है तो उसका लॉट साइज होगा ट्वेंटी नाइन हंड्रेड का है ना, तो तीन हजार समझ लो, तो तीस कितना का देखो लॉट साइज ढाई सौ के आसपास का होना चाहिए, ढाई सौ के आसपास का लॉट साइज होना चाहिए। चेक करो कितना आ रहा है लॉट साइज, देखो तो कितना है एच यू एल का, हम्म थ्री हंड्रेड है ना, समझा? तो कितना आ रहा है ये मोटा मोटी कितना आ रहा है ये आठ लाख सत्तर हजार आ रहा है क्या, समझा? इसका वो लोग बोलेगा पच्चीस परसेंट मेरे को मार्जिन चाहिए, लेकिन ये तुम ऑप्शन बाय करेगा तो तुम इतना में बाय कर लेगा। अब लोग बेवकूफी क्या करता है, वो लोग के पास में मान लो कैपिटल है बीस हजार रुपए का, ठीक है, वो लोग क्या करेगा यही दस गुना बाय कर लेगा।
तुम चीज समझो, माने वो लोग को लगता है कि वो लोग लॉटरी खेल रहे हैं, ऑप्शन बाइंग मतलब लॉटरी खेल रहे हैं। ऑप्शन सेलिंग के लिए तो मार्जिन चाहिए ना, तो ऑप्शन सेलिंग सब लोग नहीं कर पाते हैं। और पैसा 99% ऑफ द टाइम तुम्हारा सेलिंग में ही बनेगा, बाइंग में नहीं बनता है। बाइंग में पैसा नहीं बनेगा, बाइंग में पैसा कभी नहीं बनेगा, ठीक है। क्योंकि सेलिंग में क्या होता है, ऑप्शन में, ऑप्शन मैं समझाऊंगा, ये कल वाले क्लास में कराऊंगा ये ला। माने यहां पर इसका बेसिकली क्या है, इसको ये लगता है कि मार्केट थम जाएगा, और कभी भी कोई सेल करेगा तो दोनों तरफ का करेगा। क्योंकि देखो अगर वो एक तरफ का सेल करता, मान लो वो खाली यहां का, वो खाली ये सेल करता तो पचास रुपए प्रीमियम खाता। अगर एक तरफ का सेल करता तो पचास रुपए, तो सेल दोनों तरफ का करना है, क्योंकि मार्केट तो एक ही तरफ जाएगा, but only if you are non directional. अगर तुमको मार्केट के बारे में कोई आइडिया नहीं है और तुमको ऑप्शन सेलिंग करना है तो तुम दोनों तरफ का बेचो, इससे क्या होगा, दोनों तरफ का प्रीमियम खाएगा, तुम्हारा रेंज बढ़ेगा ना, ठीक है। ठीक है, अब हम लोग करते हैं पे ऑफ। तो पे ऑफ जो है, सबसे पहले हम लोग बनाते हैं सी प्लस का, ध्यान देना बहुत सिंपल बनाऊंगा मैं। ये स्ट्राइक है, ठीक है, ये स्ट्राइक है, तो यहां जा रहे हैं, फिर ऐसे जाएंगे, यहां है शेयर प्राइस और यहां पर है पे ऑफ। समझ में आ गया? क्योंकि जैसे ही शेयर प्राइस स्ट्राइक के ऊपर जाएगा फिर तुम्हारा पे ऑफ चालू हो जाएगा, ठीक है। अरे तो अगर तुम सी माइनस किया होता तो यही तुम्हारा, देखो ये स्ट्राइक है ना, कुछ नहीं करना है, जैसे ही यहां पर हम लोग वहां पर शेयर प्राइस और यहां पर हम लोग वहां पर पे ऑफ, ये ऐसे जाता और फिर ये ऐसे हो जाता, क्योंकि एक रुपया बढ़ता तो एक रुपया का नुकसान, दो रुपया बढ़, क्योंकि ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, ठीक है। सी प्लस सी माइनस हुआ। इसके बाद में ठीक है, अब जैसे इसके बाद में P plus किया है, ठीक है, तो ये अगर P plus किया है तो नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, ये स्ट्राइक है, ठीक है, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा ना, शेयर प्राइस जीरो हो जाएगा तो ये वाला पॉइंट क्या कोई बता सकता है? शेयर प्राइस अगर जीरो हो गया तो क्या होगा? ये वाला पॉइंट होगा के। अरे सिंपल है ना। और अगर तुम P minus किया है तो नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, ये होगा माइनस के। ये पे ऑफ का है। यही सेम चीज हम लोग को करना है, यही सेम चीज हम लोग को करना है प्रॉफिट के लिए। तो प्रॉफिट का हल्का एडजस्ट होके होगा, देखना बनाया नहीं ला। अब हम लोग करेंगे प्रॉफिट ग्राफ्स, ठीक है। तो प्रॉफिट ग्राफ्स में क्या होता है ध्यान देना, प्रॉफिट ग्राफ्स में क्या होता है ध्यान देना। मैं एक करके दिखाता हूँ सी प्लस का, ठीक है। देखो सी प्लस का ग्राफ देखना, ये मान लो तुम्हारा के है, ये नीचे से चालू होता है और यहाँ से ऐसे बढ़ के यहाँ ऐसे काटेगा। आज अगर मान लेते हैं तुम्हारा शेयर प्राइस चल रहा है आठ हजार, ठीक है, स्ट्राइक प्राइस है तुम्हारा आठ हजार, तुमने जो प्रीमियम पे किया है वो दो सौ का पे किया है, ठीक है, तो आठ हजार के, और अगर मान लो कॉल ऑप्शन बाई किया है तो आठ हजार के ऊपर तुम्हारा पे ऑफ चालू। मैं बोलता हूँ आठ हजार के ऊपर पे ऑफ चालू एंड आठ हजार मित्तल दो सौ के ऊपर प्रॉफिट चालू।
क्योंकि पहले तो रिकवरी होगा ना जो प्रीमियम पे किए, तो ये, ये वाला पॉइंट जो है ये है तुम्हारा 8000, और ये वाला जो पॉइंट है ये कितना है 8200। बनाओ इसको। हम्म, हाँ, यहाँ आ जाएगा शेयर प्राइस और यहाँ आ जाएगा प्रॉफिट। बाकी मैं रफ में बना देता हूँ, एक अच्छे से समझा देना, बाकी मैं रफ में बना देता हूँ। ट्राई करो तुम लोग सी माइनस का, सी माइनस का ट्राई करो कैसे बनेगा। सी माइनस है ना, फिर पी प्लस का कैसे बनेगा, यहाँ स्ट्राइक होगा, यहाँ स्ट्राइक होगा। एक और बना देते हैं पी माइनस का छोटा सा, समझा? बेसिकली जब बाय कर रहे हैं तो नीचे से चालू होगा क्योंकि पैसा लग रहा है, जब सेल कर रहे हैं तो ऊपर से चालू हो रहा है क्योंकि प्रीमियम खा रहे हैं, ठीक है।
बोलो। ठीक है, अब रुको, ये हो गया ना। हाँ बोलो खुशी।
सर प्रीमियम वाले ग्राफ में वाई इंटरसेप्ट अपना के ये होगा ना?
पे ऑफ होगा, पे ऑफ होगा और यहाँ पर प्रॉफिट होगा।
नहीं वैसे नहीं, पी माइनस वाले ग्राफ में, प्रॉफिट वाले ग्राफ में जो वाई इंटरसेप्ट है वो के माइनस प्रीमियम होगा ना?
हम्म हम्म हम्म
ओके सर।
ठीक है, चलो यहाँ तक हो गया। अब इसके बाद एक स्ट्रेटेजी और करते हैं, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन तुम लोग को आराम से बनाना है, ठीक है। ये वाला बनाता हूँ। बैंक निफ्टी का कितना चल रहा था, मान लो 53,000, ठीक है। बैंक निफ्टी चल रहा है 53,000 और मैंने क्या किया है, एक कॉल बाय किया है एट द रेट, जो प्रीमियम मैंने पे किया है 500, ठीक है, एंड उसका स्ट्राइक है 53,000। एक पुट बाय किया है, ठीक है, 500, इसका भी स्ट्राइक है 53,000। एक कॉल सेल किया है, ठीक है, ये मैंने सेल किया है 250, इसका जो स्ट्राइक प्राइस है वो है 53,500 और एक पुट सेल किया है 250, इसका जो स्ट्राइक प्राइस है 52,500, ठीक है। मैं लेवल्स दे दे रहा हूं आपको। कॉपी हो गया एला? हाँ कॉपी हो गया। मैं लेवल्स दे रहा हूं आपको, एक मिनट रुको।
ठीक है, करिए, बनाइए इस हमको, क्या क्या आ रहा है बताइए। फाइनल प्रॉफिट जानना है मेरे को। क्या क्या आ रहा है? सबसे पहले हमने क्या किया था, कॉल बाय किया था, राइट? तो जो सी प्लस है 53,000 का है, तो lapse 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 200 500, right? फिर उसके बाद में हमने क्या किया था, पी प्लस किया था, तो यहाँ पर आएगा 500, यहाँ पर आएगा 200 लैप्स लैप्स लैप्स। फिर उसके बाद में हमने किया था सी माइनस, सी माइनस, ठीक है, फिर उसके बाद में पी माइनस में, पी माइनस भी सब में लैप्स हो जाएगा ना, क्योंकि पी माइनस का कितना है, फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड है, हाँ ठीक है, ठीक है। फिर उसके बाद में तो टोटल कलेक्शन कितना हो रहा है? और टोटल पैसा कितना जा रहा है अपना, हजार और पाँच सौ का रिकवरी, तो पाँच सौ जा रहा है ना, ये सब में जा रहा है। तो अपना फाइनल प्रॉफिट कितना आ रहा है, जीरो, तीन सौ negative, five hundred negative, three hundred negative, zero. ठीक है, ठीक है, आज के लिए इतना ही, जाओ कल दो बजे, बाय।